नमस्कार साथियों, tibbeyanwalevlogs यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम 40 दिन बाद एक नई और वीडियो लेकर आए हैं। आज हम आपको हमारी कणक की फसल दिखा रहे हैं। ये हमारी कणक की फसल 140 दिन की हो चुकी है लगभग। ये देख सकते हैं अब इसका रंग सुनहरी होने लगा है। अब ये कुछ ही दिनों में पक कर तैयार हो जाएगी। जैसे कि पहले जो वीडियो हमने डाले हैं उनका उस कणक का रंग है जो वो हरा है, और जो इसके ऊपर जो छींटे लगे हुए हैं, ये वाली बल्लियाँ हैं, वो हरी है उस समय की। ये देखिए, ये थोड़ी सी हरी है, लेकिन ये भी सुनहरी होने लग चुकी है। ये देख सकते हैं आप, कुछ ही दिनों में ये बल्ली पकने वाली है, और जब ये पक जाएगी तो इसे हार्वेस्टर से हार्वेस्ट किया जाएगा और इसे निकाल लिया जाएगा। खड़ी फसल को मशीन काट देगी और निकाल देगी। और हम इस कणक की वैरायटी की बात करें तो ये है एच डी तीस छियासी, और ये जहाँ की काफ़ी ज़्यादा मोस्ट पॉपुलर वैरायटी है। और आप ये देख सकते हैं इसकी जो बाली है। अगर हम इसके झाड़ की बात करें तो ये 50 मन से लेकर 60-65 मन प्रति एकड़ के हिसाब से होती है। और इस कणक को लगभग 6 पानी लग चुके हैं और इसकी कंडीशन अब बहुत अच्छी है और ये कुछ ही दिनों में पकने वाली है। और ये देख सकते हैं कि जहाँ डोली पर जो गेहूं के जो पौधे खड़े हैं उनकी जो बाली है वो हरी है, लेकिन जो बीच में क्यारी के बीच में है वो वाली कणक सुनहरी हो चुकी है, यानी कि सूखने लग चुकी है, पकने लग चुकी है। अब इस कणक को लगभग 6-7 दिन बाद इसकी कटाई कर देंगे। अभी ये तो बहुत अच्छी तरह कंडीशन में खड़ी है, लेकिन पंजाब में इस साल बहुत बुरा हाल है कणक की फसल का, और वहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा कणक की फसल है वो नष्ट हो चुकी है, क्योंकि वहाँ पर बारिश और गड़ेमारी बहुत ज़्यादा है, उधर आंधड़ भी बहुत ज़्यादा था। ये देखिए दूर दूर तक कणक ही कणक दिखाई दे रही है, क्योंकि ये पूरे का पूरा बेल्ट कणक की फसल का है और बीच में कहीं कहीं सरसों भी बिजाई हुई थी, लेकिन अब सरसों को तो काट लिया गया है। सरसों की वीडियो तो हमसे डाली नहीं गई, और आगे हम जो इकट्ठी करी पड़ी है सरसों उसकी वीडियो डालेंगे। और आगे मिलेंगे हम एक नई वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।